हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम फुल इलास्टिक पैंट प्लाजो की कटिंग करेंगे। और फ्रेंड्स, मुझे COMMENT आ रहे थे कि ये जो हमारा प्लाजो है वो खिंचता है आसन से, तो वो किस रीजन से खिंचता है, तो वीडियो में बने रहिएगा, आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले हम इलास्टिक के लिए मार्क करेंगे, कपड़े को कैसे फोल्ड करना है वो हमने विड्थ वाइज इसको फोल्ड किया हुआ है। और सबसे पहले हम यहाँ पर इलास्टिक के लिए मार्क लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं ये ढाई इंच पर मार्क लगा रही हूँ, ठीक है। अगर आपके इलास्टिक की चौड़ाई थोड़ी सी ज्यादा है इससे, जो मैं मार्क लगा रही हूँ इससे, तो आप तीन इंच भी लगा सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो मैंने ये ढाई इंच पर मार्क कर लिया है और इसको सीधा कर लिया है। ये आप देख सकते हैं इस साइड ये किनारी वाली साइड है कपड़े की। तो इस साइड से हम, हम कमर के लिए मार्क लगाएंगे। जो आपका हिप साइज रहेगा उसका फोर्थ भाग प्लस हमने इसमें दो इंच कर लेना है, ठीक है। तो आपका जो भी मेजरमेंट हो आप उसके अकॉर्डिंग कीजिएगा, बस इसका जो मेथड है यानी कि जो तरीका है वो यही रहेगा। और अब इसका जो आसन है वो हमने साढ़े ग्यारह इंच लिया है, ठीक है। साढ़े ग्यारह इंच आसन लिया है और इसको इस तरीके से हमने लाइन कर ली है। अब यहाँ से क्रोच एरिया के लिए हम यहाँ पर सवा दो इंच पर मार्क कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि ज्यादा हैवी साइज का प्लाजो नहीं है हमारा ये, तो सवा दो इंच हमारा बिल्कुल सही रहेगा। और यहीं पर हम गलती करते हैं जिससे कि हमारा जो प्लाजो है वो खिंचता है, ठीक है। हम क्या करते हैं, ये देखिए जो हम सेफ देते हैं इसमें आसन की क्रोच एरिए को, तो ये हम ज्यादा कर देते हैं। देखिए जैसे मैंने अंदर की साइड ये करके आपको दिखाई है, इस तरह से ज्यादा हम सेफ देते हैं इसको, तो इसी कारण से हमारा जो प्लाजो है वो खिंचता है, ठीक है। तो हमने ज्यादा इसमें सेफ नहीं देनी है। ये देखिए मैंने आपको यहाँ पर देखकर बता दी है, ये इस तरीके से इसको सेफ देनी है, ठीक है। ज्यादा सेफ देंगे तो खिंचाव आएगा। अब देखिए यहाँ से हम नाप लेते हैं कि कितना है हमारा ये कपड़ा। तो अब इसका हम हाफ कर लेंगे, हाफ पे ये मार्क हमने कर दिया है। और इस तरीके से हम फोल्ड करके देख सकते हैं कि कहाँ पे हमारा हाफ आता है। बिल्कुल इजी तरीका है। और अब मार्क कर लेंगे। अब यहाँ से हम इसकी लेंथ ले लेते हैं पैंट प्लाजो की, जितनी भी आपकी लेंथ है रेडी लेंथ वो हमने मार्क करना है। और कहाँ से किया है वो आपने देख ही लिया होगा, जो हमने इलास्टिक के लिए मार्क किया हुआ है वहां से हमने इंच टेप रख के और फिर लेंथ ले लेनी है। और फोल्डिंग के लिए आप जितना लेना चाहते हैं, जितनी चौड़ी आपने फोल्डिंग करनी है उसके अकॉर्डिंग आप ले लीजिएगा, दो इंच, ढाई इंच, तीन इंच, ठीक है, जितना भी आप लेना चाहें। मैंने यहाँ पर साढ़े तीन इंच लिया है क्योंकि थोड़ी सी चौड़ी मैंने इसकी फोल्डिंग करनी है। और अब देखिए जहां पर ये हमने आसन के लिए मार्क किया है, इसी तरीके से हम दूसरे साइड भी एक मार्क कर लेंगे, क्योंकि इसको हम सेफ देंगे पैंट को तो उसमें ये काम आएगा हमारे। अब अब देखिए पैंट की मोहरी पर भी, यहाँ पर भी हम ये सेंटर कर लेते हैं, ठीक है, इस तरीके से। तो ये सात इंच था हमारा, सात इंच इस साइड का कपड़ा था हमारा, तो सात इंच पर ही हमने यहाँ पे मार्क कर लिया है, ठीक है। अब देखिए हमने मोहरी कितनी रखनी है, तो मोहरी का हमने हाफ यहाँ पर करना है, तो आप इस तरीके से हाफ निकाल सकते हैं जितनी भी आपकी रेडी मोहरी रहेगी प्लाजो की, ठीक है। तो दोनों साइड से हमने हाफ हाफ करते हुए ये मार्क हमने कर लेना है। तो दोनों साइड मैंने ये मार्क कर लिया है, यानी कि आपने सात इंच मोहरी रखनी है तो दोनों साइड हमने साढ़े तीन तीन इंच ये मार्क कर लेना है, ठीक है। तो इस तरीके से मार्क करके और बिल्कुल सीधा कर देंगे नीचे तक। और फिर हमने सेफ पट्टी लेनी है और सेफ पट्टी से हम इसको सेफ देंगे। अगर आपके पास सेफ पट्टी नहीं है तो आप इंच टेप की हेल्प से भी इसमें सेफ दे सकते हैं। इस पर मैंने पहले से वीडियो बनाई हुई है, आप चैनल पर विजिट कर लीजिएगा। और ये देखिए सेफ पट्टी को मैंने अंदर की साइड रखा हुआ है, ठीक है, और फिर ये इसकी सेफ दी है। तो हमने ये ध्यान रखना है दोनों साइड से हमने सेफ पट्टी को अंदर की साइड ही रखना है, ठीक है। ऐसा ना हो कि एक साइड पर हम बाहर की साइड से मार्क कर लें और एक साइड से अंदर की साइड से, तो ये हमने ध्यान रखना है। अब देखिए यहाँ पर ये कॉर्नर सा हमारा आता है, तो यहाँ पे भी हम थोड़ी सी इसमें सेफ देंगे। ये देखिए पट्टी को इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पे भी एक लाइन कर देंगे। और फ्रेंड्स पॉकेट की कटिंग भी मैं इसी वीडियो में बताऊंगी, आगे चलकर वीडियो में बने रहिएगा। तो फ्रेंड्स अब इसकी हम कटिंग कर लेते हैं, जो मार्क हमने किए हैं बिल्कुल उसी के ऊपर। और फ्रेंड्स तब तक मैं कटिंग करती हूँ, तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को LIKE कर दो और बेल आइकन को भी साथ में प्रेस कर देना ताकि आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो ये देखिए ये हमने कटिंग कर लिया है और ये दोनों फ्रंट पार्ट हमारे यहाँ पर कटिंग हो गए हैं। अब हमने इसके बैक पार्ट निकालने हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ, अगर आप इसमें पैंट प्लाजो बना रहे हैं, यानी कि जो बेल्ट वाला हमारा प्लाजो होता है, तो उसमें हमने यहाँ पे प्लेट्स लगाने होते हैं, तो वो प्लेट्स भी मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ। तो ये देखिए जैसे कि मैंने फोल्डिंग के लिए लिया हुआ है ये इलास्टिक के लिए, तो यहाँ तक हमारी कटिंग होती है अगर हम बेल्ट वाली प्लाजो बनाते हैं तो उसमें, ठीक है। तो यहाँ से हमने पांच इंच पर ये प्लेट्स लगाने होते हैं इस तरीके से, ये देखिए। तो ये यहाँ पर हमारी प्लेट आ जाएगी, ठीक है। तो इसमें हमने इलास्टिक के लिए कपड़ा यहाँ पर इसी में ले रखा है। अगर पैंट प्लाजो है बेल्ट वाली तो उसमें ये कपड़ा नहीं होता है ऊपर से।
अब हम यहाँ पर बैक पार्ट की भी कटिंग कर लेंगे। तो बैक पार्ट को भी हमने बिल्कुल उसी तरीके से बिछा लिया है जैसे हमने फ्रंट के लिए कपड़े को बिछाया हुआ था। बस इसमें ध्यान क्या रखना है कि जो ऊपर की साइड इलास्टिक वाली जो हमारी साइड होती है पैंट प्लाजो में, उस साइड से हमने दो से ढाई इंच कपड़ा एक्स्ट्रा रखकर फिर बिछाना है, ठीक है। अब देखिए जो हमारा आसन वाला जो ये एरिया है, यानी कि जहां तक हमारा आसन है वहां तक ही इसको हमने बिल्कुल सीधा कर देना है, यानी कि सीधी लाइन कर देनी है, ठीक है। ये देखिए अब जितना हमने फ्रंट के लिए आसन लिया हुआ था उतना ही हम बैक के लिए ले लेंगे। यहाँ पर सवा दो इंच पर ये हमने सीधा मार्क कर दिया है और यहाँ पे भी हम इसको गोलाई दे देंगे आसन की, ठीक है। और ये मैंने आपको पहले भी बताया है कि ज़्यादा हमने इसमें गहराई नहीं देनी है। और अब देखिए यहाँ पर हमने ये सवा दो इंच लिया था तो यहाँ पे मैंने दो इंच ही लिया है और यहाँ से हमने फिर एक एक पॉइंट यानी कि इसको कम करते जाना है नीचे की साइड, ठीक है। और ये इस तरीके से सेफ आ जाएगी। सेफ पट्टी हम रख के और फिर इसको भी सेफ दे देंगे। ये देखिए इस तरह से, ये लीजिए, ठीक है। अब दूसरे साइड जो है हमारी पैंट प्लाजो है, जो दूसरे साइड हम इसमें कोई भी चेंज नहीं करेंगे। इस साइड से बिल्कुल वैसे ही रहेगा जैसे हमारे फ्रंट पार्ट हमने बिछाया हुआ है, वहीं से कटिंग होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आ जाइए आप आसन पे। यहाँ पे हमने ये देखिए दो या ढाई इंच कपड़ा यहाँ पे एक्स्ट्रा रखना है, ठीक है। ये हमने रखना है बैक आसन के लिए। ये इस तरीके से लाइन हम कर लेंगे। तो ये मैंने दो इंच पर मार्क किया है। अगर हैवी साइज है तो आप ढाई इंच भी ले सकते हैं। और ये इस तरीके से तिरछा हम कर देंगे। इस साइड से बिल्कुल इसके साथ में आएगा, बस जो बैक आसन होता है उसको हमने इसमें बढ़ाना होता है, ठीक है, क्योंकि बैठने उठने में फिर दिक्कत नहीं आती है। अगर हम बढ़ाकर नहीं लेते हैं तो उसमें पैंट प्लाजो अगर हम पहनते हैं तो उसमें उठने बैठने में दिक्कत होती है और जो है आसन से भी खिंचाव आता है। तो अब यहाँ से हम कटिंग कर लेंगे। ये देखिए इस साइड से बिल्कुल वैसे ही कटिंग करेंगे जैसे फ्रंट के लिए हमने किया हुआ है। तो ये हमने कटिंग कर ली है। अब यहाँ पे हम पॉकेट की कटिंग करेंगे। तो पॉकेट की कटिंग भी हम ये देखिए जो कपड़ा हमारा निकला हुआ था वहीं से ये हमने ले लिया है। और ये देखिए इलास्टिक के लिए जो कपड़ा लिया हुआ है तो उसको हम फोल्ड करेंगे तो ये हमारा यहाँ तक आएगा। इलास्टिक हम इसमें डालेंगे तो यहाँ पे हमने मार्क कर लेना है कि कहाँ तक फोल्ड होगा। और उससे एक इंच हम नीचे की साइड एक मार्क और करेंगे। और यहाँ से फिर हमने जो हाथ डालने के लिए मार्क करना है वो हमने सिक्स इंच करना है, ठीक है। अब इसी तरीके से डबल फोल्ड में है हमारा पॉकेट का कपड़ा, ये देखिए ये यहाँ पर। तो जितनी आपने यहाँ पर चौड़ाई रखनी है सात से आठ इंच तक आप रख सकते हैं।
उतनी आप रख लीजिए और नीचे तक लेंथ हम यहाँ पे रख लेंगे, जितनी आपने पॉकेट की लेंथ रखनी है और बस इसको गोलाई की शेप दे देंगे और ये हमारी पॉकेट कटिंग हो गई है। यहाँ से जो फोल्डेड है उसको भी हम कटिंग कर लेंगे, यानी कि दोनों पीस हमारे अलग अलग रहेंगे। ठीक है, तो ये पॉकेट की कटिंग भी हमारी हो गई है और फ्रेंड्स कंप्लीट हो गई है हमारी पैंट प्लाजो की कटिंग। आपको कैसी लगी? तो चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ अगली वीडियो में। Bye bye.